दो चीजों का अध्यान करना है एक तो बेद का अध्यान करना है और एक अपने जीवन का अध्यान करना है कहां कहां कमिया मेरे जीवन के अंदर हैं बुद्धी अगर आपको शुद्ध करनी है तो उसके लिए योग अध्यान अपने जीवन के अंदर प्रारंब कर दीजिए रिशी मुनियों और बेदादी शास्त्रों का जो जियान है उसको पढ़ने की परंपर अपने जीवन के अंदर बनाईए का यहां पर केवल मत रुक जाना आगे और चलना है जितना आपने पढ़ा अब आपको अपने मन को शुद्दगर करना है तो वो पढ़े हुए का मनन कर लेना प्रवचन का लेना ब्यवार का लेना सबसे पहले लीजिए कोई अगर विद्दवान है उससे ले लीजिए कोई अगर गरंत है उससे ले लीजिए ये क्या कहलाएगा ये आगम काल कहलाएगा और उसके बाद केवल आपने पढ़ लिया अब उस पर मनन नहीं किया है कि वो ये सोसता है कि ये सही है या ये गलत है आपने जितना पढ़ा कहीं से भी पढ़ा जितना सुना कहीं से भी सुना उसमें किंतु और परंतु जरूर डाल लेना कि ये बात सही है तो क्यों है ये बात गलत है तो क्यों है परंपराओं के संभाग मत बनो कि जी हमारे बड़े लोग मानते आए इसलिए हम भी मान रहे हैं उन लोगों ने माना इसलिए हम भी मान रहे हैं आज हम ऐसी परंपराओं के संभाग बन गए कहते कि मौलाना साभ चले जा रहे थे किसी ने हसते हुए का साब आपकी जो डाड़ी है ना ये डाड़ी बहुत सुन्दर है तो मौलाना साब ने हसते हुए का हमारे गर की परंपरा है मेरे बाबा जी रखते थे मेरे पिता जी रखते थे और अब मैं रख रहा हूँ उसने लगे हाथ का मौलाना साब आपका ये जो कोट है ये कोट बहुत सुन्दर है फिर उसने का मेरे कुल की परंपरा है हमारे दादा जी कोट पहनते थे हमारे पिता जी पहनते थे और अब मैं पहन रहा हूँ धीरेस उसने का मौलाना साथ आपने विवार नहीं किया बोले हमारे कुल की परंपरा है हमारे दादा जी नहीं किया हम ले भी विवाँ नहीं किया ऐसी परंपराओं का संभाहक अगर मनुष्य बनता है कि उन्नति नहीं कर पाएंगी कोई परंपरा है कोई ज्यान की धारा अगर आपके थास में आती है, तो वहां पर चिंतन जरूर करना और ये प्रात्यकाल का आदा गंटा इस बात पर लगाना, कि मेरे जीवन के अंदर कौन-कौन सी चीज़े उन्नतिकारक हैं, कौन-कौन सी अवनतिकारक हैं, जो मैंने आदा गंटा पढ़ा है, इसके लिए मेरे जीवन में का चिंतन मेरे जीवन में धर्म की बड़ोत्री कैसे हो अगर मेरी आँख गलत देखती है तो इसका सुधार कैसे हो मेरे कार अगर चुगली पसंद है इसका सुधार कैसे करूँ मेरी बाणी अब शब्द अगर बोलती है इसका सुधार में कैसे करूँ मेरा अंग प्रत्यंग शुद्ध और पवित्र कैसे हो, इसका चिंतन अपने जीवन के अंदर करना, और जब शुद्ध चिंतन होगा, तो सत्य जान आपके पास में होगा, और जैसे ही सत्य जान आएगा, तो आप एक चीज का अनुभाव करेंगे, कि आपका मन सुद्ध और मजबूत होगा, तो मन जब शुद्ध हो जाएगा फिर अगली प्रक्रिया कह दी आदा घंटे आप आत्मा को शुद्ध करने का प्रयास कीजिए का ये आत्मा कैसे सुद्ध होगी तो कह दिया बिद्या तपो भ्याम भूत आत्मा आपकी आत्मा जो है तपके द्वारा पवित्र होगी मनुष्य को तपस्वी होना चाहिए, आज अमारी तपस्या सारी खतम हो गई, हम जरासी चीज में बेचेन और बिचलित हो जाते हैं, पहले के आदमी कितनी गर्मी सेहन कर लेते थे, कितनी ठंड सेहन कर लेते थे, अब एक दिन गर्मी पड़ जाए, आदमी हाई मर गया इतनी गर्मी, हाई मर गया इतनी दिर बैठना पड़ा, हाई मर गया ये करना पड़ा, ये जो आतपस्या जीवन के अंदर से समाप्त हो रही है, अगर आतमा को पवित्र करना है, तो उसके लिए तपस्वी बनना पड़ेगा, तपस्या जीवन के अंदर आए, और बिद्या, बिद्या का पर क्या है जो पदार्थ जैसा है उसको बैसा मानना और जानना ये संसकार अपने अंदर आएं और ये संसकार आएंगे कैसे जितना जितना हम इश्वर के नजदीक जाएंगे जितना जितना भगवान के समीप में जाएंगे उतनी उतनी हमारी आत्मा पवित्र होगी तो जो समय है इसको आप चार चीजों की शुदता में लगा दीजिए एक शुदता शरीर की एक शुदता बुद्धी की एक शुदता मन की और एक शुदता आत्मा की अब आप सोच के देखिए क्या आप कोई अनुवा होगा कि इन तीन दो तीन गंटों का मैं क्या करूंगा सबेरे उसके लिए आपके पास परियाप्त काम है और अगर उस समय आप इन चीजों का ध्यान रखते हैं तो कैदिया ये उशा का तात्पर होता क्या है उशा काल में उठने के फलो प्रतिफल क्या होते हैं प्राते काल जागरे तवस्था में व्यक्ती रहता है तो उसके जीवन की स्थिति क्या बनती है उशा को खोलते हुए हमारे शास्त। के अंदर कह दिया उससती बिलसती तमसा उशा काल क्या है रात गई तो ये ध्यान रखना मेरी प्रभात गई रात में अगर सोना ठीक नहीं तो आपका प्रभात कभी अच्छा नहीं हो सकता है जल्दी उठने के लिए जल्दी सोने की आदत बनानी पड़ेगी और ये जो उशाकाल है इस उशाकाल के अंदर जिसमें बिलास उत्पन हो जाए जिसमें आनंद उत्पन हो जाए उसी को उशा कहते हैं तो ये इस्मरन रखिए उठ करके जिसमें आपको प्रसनता हो कभी आप अनुभा करके दे प्रस्था में नहीं रहूंगा जिस समय ग्रियस्तियों के करतब्य रिशीद आनंद संसकार विदी में लिखते हैं तो वहां वो लिखते हैं प्रतेक इस्त्री और पुरुष को चाहिए कि रात्री दस वजे वो सो जाए और प्राता है चार वजे वो उठ जाए अब दस बहुत है फिर लगेगा थोड़ा सा और कर लें अगर आपने मन को बिकल्प दे दिया तो तो गड़बड हो जाएगी और आपने का नहीं मुझे तो जगना है अंधेरा है तो बना रहे मुझे तो बहुत सारे काम हैं और सबेरे आप दस दिन मेरे कहने से यह चार काम करके द रहेगा आपका मन बिल्कुल रिलेक्स रहेगा आपकी बुद्धी हर काम में इस्तिर होगी आपका शरीर हर काम को करने के लिए तैयार होगा और अगर उशा काल तक प्राताय काल आप नहीं उठे सूरे उदय के बाद तक सोते रहे आपके पूरे दिन शरीर में आलस से प्रमा हो जाएगा सवेरे सूरे का उदय होता हुआ जो व्यक्ति अपनी आँखों से देखता है सूरे की वो किरने उसके जीवन की रक्षा करने वाली होती है इसमरण ये रखना हमारे या ये परमपरा थी आप पुराने लोगों को देखिए कोई व्यक्ति घर में बीमार भी होता था ना तो उसको भी सूर अस्त के समय और सूर उदय के समय सोने नहीं देते थे उसको भी कहते थे अभी उठके बैट जाओ फिर थोड़ा निवरित हो करके और फिर बाद में सो जाना क्योंकि वो जानते थे अगर इस समय ये सोएगा तो इसके शरीर में बीमारियां प्रव शुत्तम रामचंद जी को 14 वर्षों का बनवास हो गया बनवास में वो चले गए इधर पिता की मिर्त्यू हो गई उधर से भरत को बुलाया गया भरत जब आयोध्या में प्रवेश करते हैं तो इतियास कार लिखते हैं कि वो देखते हैं कि आयोध्या के अंदर वो चमक प देख रही है क्योंकि एक चीफ का इसमान रखना यह आंखें जो ऐना अंदर क्या चल रहा है यह सब कुछ बता देती हैं आपको किससे नफरत हैं यह आखें बता देंगी आपको भूक लगी है आपकी आँखें बता देंगी ये आँखें सब कुछ बोलके बता देती हैं कौन अब्यक्ति ब्राम्न प्रकृति का है ये आँखें बता देती हैं कौन छत्री प्रकृति का है ये आँखें बता देती हैं कौन देने की प्रवित्ति वाला बेश्षर प्रकृति का है ये आखें बता देती हैं किसके अंदर सेवा का भाव है ये आखें सब कुछ बता देती हैं आखों को भरत ने देखा और लगा कि यहां के लोग पतानी क्यों बदल गए हैं मेहलों में गए तो वो पहले वाली रंगत नहीं थी और सारी इस्तितियों का आपको पता है जब भरत को सारी बात का पता चला तो उनको इस बात की कोई चिंता नहीं थी कि ये सारी दुनिया मेरे बारे में क्या सोचेगी लेकिन एक बात की चिंता भरत के मन के अंदर थी कि जिस माता कौशल्या के आचल में सरव जीने का कोई अर्थ नहीं होगा इसलिए सारे काम छोड़ करके पूरी दुनिया को मैं सफाई दू उसकी मुझे आवश्रक्ता नहीं है मैं माता कोशल्या के पाँ जाता हूँ और कहते हैं जैसे ही पोँचे हैं माता ने देखा भरत आ रहा है आप सोचके देखिए उस माता के हृद्या की बेदिना जिसके बेटे को smoking वर्षों के लिए निरदोस होते हुए बन भेज दिया गया जिसकी इकलौती बहुबी उसके साथ में गई हुई है जिसके पती का देहांत हो गया हो उस माता के हिरदय के अंदर क्या बीत रही होगी भरत को आते हुए देखा आँखों में आशु भर करके कहा मेरे बेटा भरत तुम आ गए यहां पर मेरी कोई बात नहीं सुन रहा है अब तुम राजा बन गए हो एक मेरे उपर किरपा करो अपने सैनिकों से यह कह दो जहां पर मेरे बेटा राम और बहु को छोड़ करके आए हैं वहीं पर मुझे भी छोड़ करके आ जाएं मैं अपने जीवन को वहाँ पर काट लूँगी मुझे महल काटने को दोड़ते हैं बेटा तुम राजा बन गए हो मैं तुम्हे आशिरवाद देती हूँ अगर जरासी भी मेरे उपर तुम किरपा करपा हो तो मुझे छोड़ करके आ जाओ कहते भरत की आँखों में आशू आ गए और काम मा कैसी बात करती हो मेरा भाई मुझे छोड़ के चला गया मेरी मा जैसी भावी चली गई मेरे पिता का आशिरवाद मेरे सिर से उठ गया मेरी जो जन्म जादात्री मा है उसको अभी में छोड़ करके आया हूँ इस दुनिया में तेरी गोद के अलावा तो मेरे पास और कोई जगए नहीं है या तो तेरी गोद है या शमशान की भूमी है उसके अत्रिक्त भरत के पास में और कुछ नहीं है और मा मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूँ और मा तुम्हें ऐसी स्वार्ती कैसे हो सकती हो और अगर तुम्हारे मन के अंदरे भावना है कि भरत ने राम को बन भेजा है तो वहाँ पर बालमिकी लिखते हैं कि वो कहते हैं मा मैं सबत लेता हूँ मैं कसम खाता हूँ और उन्होंने वहाँ पर कुछ कसमे खाई है उन्होंने का अगर मैंने भाईया राम को बन भेजा हो तो मुझे वो पाप लगे जो माता पिता का निरादर करने वाले व्यक्ति को पाप लगता है मुझे वो पाप लगे जो हॉम हवन यज ना करने वाले व्यक्ति को लगता है मुझे वो पाप लगे जो भाई का हिस्सा खा लेने के बाद व्यक्ति को लगता है मुझे वो पाप जीवन के अंदर लगे जो गाए को लात मारने वाले को लगता है और एक वहाँ पर उन्होंने गिनाया कि मा मुझे वो पाप लगे अगर भाईया राम को मैंने बन में भेजा है जो सबेरे प्रातयकाल सूरे उदय के बाद सोने वाले व्यक्ति को लगता है वो वाला पाप मुझे लगे भरत वाँ कह रहे हैं वो व्यक्ति जीवन के अंदर पापी होता है जो सूरे उदय के बाद भी सोता रहता है भरत ने वापर कसम खा करके ये कहा कसमे तो हम आज हम लोग भी खाते हैं लेकिन हमारी कसम खाने का तरीका थोड़ा सा अलग है जब कोई जूटी बात सत्य सिद्ध करनी होती है ना तो हम लोग फिर कसम खाते हैं रिशीद आयानंद अपने व्याख्यानों में एक दिश्टांत दिया करते थे कभी आपको मौका मिले तो आप उस पुस्तक को पढ़ कर करके देखिए जिसके अंदर जो है भवानिलाल बार्ती जी ने लिखा रिशीद आयानंद के जो सत्संगी लोग थे जिनोंने उनको देखा था उनके भाषणों को सुना था तो उन लोगों ने बताया कर रिशीद आयानंद एक हर्याना का दिश्टांत दिया करते थे बोले अच्छा काम करके आया पत्नी ने का तू तो बिल्कुल पागल आदमी है ये गुरू जी बिना मतलब में बना के आ गया घर में बैसी खाने के लाले पड़ रहे हैं अनाज इतना कम हो रहा है और अब ये गुरू जी बना लिया अब दो कुंटल के हूँ साल बरे का इसको देन पड़ेगा तू गुरू जी बना के नहीं आया तू ने दो कुंटल अनाज का नास मार दिया ले करके तो ये बड़े उससे कहता पागल तू समस्ती नहीं है मैंने कोई गाटे का सौधा नहीं किया है मैंने बहुत फाइदे का सौधा किया है बोले कैसे फाइदे का सौधा क एक मैं अगर जूट को सही करूँ तो तेरी कसम खाने सकता हूं क्योंकि तु मुझे बड़ी प्यारी है मैं बच्चों की कसम खाने सकता हूं वो मुझे प्यारे हैं अपनी कसम खाई ciento कही मर गया तो दिख्कत हो जाएगी कम से कम ये गुरू जी कसम खाने के काम आता रहेगा अगर दो कुंटल गेहूं दे करके गुरू जी कसम खाने के काम आ रहा है तो कौन सा गाटे का सौधा है फाइदे का सौधा है तो ऐसी कसम की बात नहीं वहाँ पर सत्य को स्थापित करने के लिए व्यक्ति संकल पर लेता था और उसी का नाम अपने ब्रत को मजबूत करने के लिए वो प्रमार प्रस्तुत करता था भरत ने वहाँ प्रस्तुत किया कि मा मुझे जीवन के अंदर वो पाप लग जाए जो पाप एक व्यक्ति को प्राताय काल न उठने पर लगता है तो आप सोचके देखिएगा ये कितना अपरात का काम है इससे हमारे शरीर की हानी है इससे हमारे मन और बुद्धी की हानी है आत्मा के लिए जो हमें करना चाहिए वो वाला काम हम नहीं कर सकते हैं तो रिशी ने कह दिया आप प्राताय का होगा जीवन के अंदर अविद्या का नाश होगा जीवन के अंदर अलोकिक प्रकाश होगा इस संसार में दो प्रकार के प्रकाश होते हैं एक लोकिक प्रकाश होता है और एक अलोकिक प्रकाश होता है दोनों के अंदर अंतर क्या होता है लौकिक जो प्रकाश होता है उस लौकिक प्रकाश के अंदर गलत काम हो सकते हैं लेकिन अलौकिक प्रकाश के अंदर गलत काम नहीं हो सकते हैं अचा सोच के देखिएगा दिन के उजाले में कोई आदमी चोरी कर सकता है कर नहीं कर सकता है आराम से कर सकता है रात में चोरियां होती है लेकिन दिन में भी कई बार चोरियां हो जाती है प्रकास तो है लेकिन वह गलत काम हो सकता है अचा दिन के उजाले में कोई आदमी जूट बोल सकता है कर नहीं बोल सकता है लेकिन जिस दिन आपके जीवन में अलोकिक प्रकाश आ जाएगा भगवान का प्रकाश आ जाएगा ज्यान का प्रकाश आ जाएगा उस दिन उस अलोकिक प्रकाश में हम चोरी नहीं कर सकते हैं उस समय अलोकिक प्रकाश में हम जोट नहीं बोल सकते हैं तो प्राताय काल उठ करके जो ईश्वर का चिंतन करता है उसके जीवन में अलोकिक प्रकास आता है और वो अलोकिक प्रकास उसके जीवन को उत्तर उत्तर उन्नती के रास्ते पर ले करके जाता है विवेक संपत्त यहाँ उसके जीवन की जो संपत्ती है वो विवेक बन जाता वो विचारवान बन जाता है तो उसके जीवन के अंदर सारे स्रिष्ट काम होते हैं बेदमंत्र ये कह रहा है उच्छन नुश्रसहा प्राताय काल की इस बेला में तुम उठ जाओ क्योंकि सु दिना तुम अपने दिन को अच्छा कर लो अरिप्रा अपने जीवन को निश्प परी उस ब्रह्म को प्राप्त करने का प्रयास करूं और का उसे जा गब्यम उर्भ्यम विवक्षू क्रांती एक्त किरणों रूपी अपने जीवन में धनका संग्रय करने का प्रयास करूं आगे कहा प्रादिवा आपा शस्त्रू इस दुनिया में चाहे दिव लोग हो चाह को पुदेश करते हैं जिसकी बुद्धी ठीक हो जिसका मन ठीक हो जिसकी आत्मा पवित्र हो तो प्रातय काल उठने से आपकी मन बुद्धी आत्मा शरीव सब पवित्र होगा आपके दिन के काम अच्छे होंगे आपको इश्र सब कुछ देने वाला होगा आपके जीवन में अलोकिक प्रकाश होगा तो आईएगा बेद के संदेश को आत्मसात करें और कोशश ये करें जल्दी सोना और जल्दी जागना अपने जीवन के अंदर करें